आप देख रहे हैं आपका अपना टीवी चैनल आरजे रमजाजर जस्बात के रंग भरोसा के संग नमस्कार आप देख रहे हैं आरजे रमजाजर और महुप उखरास सिंग सरपंच प्रतिनीधियों के द्वारा अतिक्रमन हटाने पर लगाए गए आरोप निकला निराधार महिला ने बहकावे में आकर किया था शिकायत महिला के द्वारा शिकायत लिया गया वापस देखिये है रिपूर खबर मस्तूरी विकास खंड के ग्राम पंचायद चिलहाटी का जहां बीते दिनों अतिक्रमन हटाने की कारवाई पंचायद दौरा की गई थी जिसमें एक महिला दौरा सरपंच पती सहीत अन्य के खिलाप थाने सहीत अन्य जगों में शिकायद की गई थी कि उनके घर को तोड़ने की कारवाई के दौरान सभी व्यक्तियों ने उसके साथ दुर्वेवार करते हुए जाती गत गाली गौलोज किया था और जान से मारने की धमकी दी थी मामले में महिला ने 15 दिसंबर 2020 को बकाईदा, चिलहाटी थाने, अजाग थाने और पुलिस अजिक्षक कार्यारा तक आविधन देकर शिकायत दर्ज कराई थी लेकिन अब उक्त मामले में शिकायत करता महिला द्वारा इसी मामले में खुद को भाकावे में आकर इस मामले को दर्ज कराने की बात कही जा रही है जिसने मीडिया में दिया अपने बयान में बताया कि उसने पैसों के लालच में आकर और किसी व्यक्ति के भाकावे में आकर लेकिन अब उसे अहसास हो गया है कि उसने गलती की है पंचायत की कारवाई जायज थी और उससे उन्हें कोई शिकायत नहीं है बल्कि उन्होंने अपनी शिकायत वापस लेने की बाद भी कही है बराल शिकायत करता महिला कमलेश्वरी भाई ने यह स्पस्ट करते हुए पिछले दिनों किये गए अपने शिकायत को जूटा साबित किया है जिससे पंचायत प्रतिनीधियों पर लगे आरोप जूटे साबित हो गये है परंतु यह सोचने वाली बात है कि किसी महिला के दौरा पूरों में लगाये गए किसी के उपर आरोप को बार में किस प्रकार से जूटा और निराधार कहा जा रहा है अब यह बात पहले कही गई थी वह जूटा है यह सोचने वाली बात है मस्तूरी से रविंद्र टंडन की रिपोर्ट आर जे रमजाजर झाल